हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको 16 चैप्टर अजंता एलोरा की गुफाएँ के question answer समझा रही हूँ। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, पाठ में किस जगह की यात्रा का वर्णन किया गया है? तो इसका आंसर देखिए, पाठ में अजंता एलोरा की गुफाओं की यात्रा का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता एलोरा कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर देखिए, अजंता एलोरा औरंगाबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन गुफाओं में बने चित्र किस शताब्दी में बने थे? तो इसका आंसर देखिए, इन गुफाओं के चित्र सातवीं शताब्दी में बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन गुफाओं के चित्रों पर किन धर्मों का प्रभाव दिखाई देता है? तो इसका आंसर देखिए, इन गुफाओं के चित्रों पर हिंदू, बौद्ध और जैन धर्मों का प्रभाव दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता में कुल कितनी गुफाएँ हैं? तो इसका आंसर देखिए, अजंता में कुल तीस गुफाएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन गुफाओं की सबसे पहले खोज किसने और कब की? तो इसका आंसर देखिए, इन गुफाओं की सबसे पहली खोज 1819 में ब्रिटिश सेना की मद्रास रेजिमेंट के एक सेना अधिकारी जॉन स्मिथ ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन गुफाओं का निर्माण किस प्रकार किया गया? तो इसका आंसर देखिए, इन गुफाओं का निर्माण लगभग एक हज़ार वर्ष तक किया गया, लेकिन मूर्तियों की कलात्मकता में जरा भी फर्क देखने को नहीं मिलता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन गुफाओं की क्या विशेषता है? तो इसका आंसर देखिए, इन गुफाओं की विशेषता है अजंता की गुफाओं को एक पहाड़ को काटकर बनाया गया था, जबकि एलोरा में कई पहाड़ियों को काटा गया था। ये भारतीय चित्रकारी का सर्वोत्तम उदाहरण है। इन गुफाओं का निर्माण कार्य एक हज़ार वर्ष तक चला, लेकिन इतने वर्षों तक कार्य चलने पर भी मूर्तियों की कलात्मकता में ज़रा भी फर्क देखने को नहीं मिलता। ये गुफाएँ घोड़े के नाल के आकार में बनी हैं। इनमें बौद्ध भिक्षुकों आदि को चित्रकथाएँ फैली हुई हैं। यहाँ की शिल्प कलाएँ अपने आप में बेजोड़ है। इनमें अनेक प्रकार के फूल, पत्तियों, वृक्षों आदि से सजावट का काम किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता की गुफाओं में किसको चित्रित किया गया? तो इसका आंसर देखिए, अजंता की गुफाओं में बुद्ध की मूर्तियाँ, जातक कथाएँ, फूल, पत्तियाँ, वृक्षों, पशु आकृतियों आदि को चित्रित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा की गुफाएँ किस पत्थर को काटकर बनाई गई है? तो इसका आंसर देखिए, एलोरा की गुफाएँ ज्वालामुखीय बेसाल्टी पत्थरों को काटकर बनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोरा में कितनी गुफाएँ हैं? तो इसका आंसर देखिए, एलोरा में चौंतीस गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैलाश नाथ मंदिर कहाँ पर है और इसकी क्या विशेषताएं हैं? तो इसका आंसर देखिए, कैलाश नाथ मंदिर एलोरा गुफाओं में है और यह वास्तुकला का अद्भुत नमूना है, जिसे पत्थर के केवल एक खंभे पर नक्काशी कर बनाया गया है। इस मंदिर में एक प्रवेश द्वार, मंडप, सभा कक्ष, टावर और एकांत कक्ष भी है। लास्ट क्वेश्चन देखिए, अजंता में पद्म पाणी बुद्ध की प्रतिमा का उल्लेख कीजिए। तो इसका आंसर देखिए, अजंता में पद्म पाणी बुद्ध की प्रतिमा बरबस मन को खींच लेती है। इसमें विभिन्न कोणों से बुद्ध के चेहरे का भिन्न भिन्न भाव दिखाई देते हैं। दाहिनी दिशा में बुद्ध चिंतन करते हुए, जबकि सामने एवं बाईं ओर से शांत और ध्यानस्थ मुद्रा में बदल जाते हैं। आशा करती हूँ कि आपको सारे question answer समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।